Good morning. कभी कभी आप देखते हो ना, कुछ लोग आपसे ऐसे मिल जाते हैं जो कि आपसे कुछ ऐसा क्वेश्चन पूछ लेते हैं जिसके बारे में आप आंसर ही नहीं सोच सकते हो, और वो ऐसा क्वेश्चन पूछ कर बड़ा अपने आप को गौरवान्वित महसूस करते हैं कि अरे मैंने तुझसे पूछा, इसको तो आया ही नहीं। मतलब कि ऐसा लगता है जैसे वो अपने आप को बड़ा ज्ञानी दिखा रहे हो। जैसे मैं कुछ आपको बताता हूँ, जैसे कोई मिला आपसे और पूछे क्या भाई संप्रभुता आई आपके अंदर? अब आप सोचोगे ये साला संप्रभुता क्या है, ये मेरे अंदर क्यों आएगा, <laughs> ये मेरे अंदर क्यों आएगा, मेरा इससे क्या काम है। लेकिन अब जो सामने वाला पूछा है, अब उसके सामने अगर आप उस, उसकी निगाहों में भी ना देख पाओ, उसकी तरफ देख के जवाब भी ना दे पाओ, तो बड़ा अजीब सा लगेगा ना, क्या पूछ लिया है मुझसे। तो हमको तो ये भी तो पता होना चाहिए ना संप्रभुता क्या होता है। ऐसे ही कोई पूछ के चला जाए, ऐसे ही कोई चला जाएगा, ऐसे ही आएगा टक्कर लेकर चला जाएगा मुझसे, थोड़ा सा दिमाग में होता है ना, ऐसे आया मुझे, मुझे बोल के चला गया, कैसे चला गया। तो हमें संप्रभुता तो पता होना चाहिए। तो आज छोटा सा टॉपिक हम डिस्कस करेंगे, आर्टिकल बारह, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, थोड़ा खतरनाक भी है, क्योंकि यूपीएससी यहाँ से दो तीन बार यूपीएससी प्री मतलब आईएएस के प्री में इसका क्वेश्चन भी बना हुआ है, तो बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन छोटे से वीडियो में कवर करेंगे, ध्यान से सुनिएगा, बहुत सारी जानकारी मिलेगी। अच्छा, सबसे पहले हमने एक शब्द बताया संप्रभुता, ये क्या होता है इसको थोड़ा समझ लेते हैं। हालांकि बहुत सारे बच्चे जानते हो कि संप्रभुता क्या होता है, तो थोड़ा सा देख लेते हैं आपके अंदर आई है कि नहीं, अभी आप बताओगे। संप्रभुता क्या होता है कि जब कोई व्यक्ति, व्यक्ति, व्यक्ति में मेल फीमेल सब आते हैं, जब कोई व्यक्ति अपने निर्णय लेने में सक्षम हो, अपने निर्णय लेने में सक्षम हो, जब कोई देश अपने निर्णय लेने में सक्षम हो, व्यक्ति देश कोई भी हो, अगर अपने निर्णय लेने में सक्षम हो, मतलब कि किसी पर निर्भर ना हो, निर्भर किसी पे ना हो, आप अपने निर्णय खुद से सोचो और ले लो, किसी से पूछो ना, तो ऐसे व्यक्ति या फिर ऐसा देश संप्रभु राष्ट्र, संप्रभु देश कहलाता है, संप्रभु देश, संप्रभु राज्य या फिर राष्ट्र कहलाता है। ठीक है, सिंपल सी बात है। अब आप बताओ, क्या आप अभी जिस स्टेज पर हो, मतलब पढ़ाई कर रहे हो, जो लोग भी जो भी वीडियो देख रहे हो, वीडियो तो अलग अलग एज के लोग देखते रहते हैं, आप बताओ क्या आप संप्रभु हो? क्या आपको लगता है कि आप संप्रभु हो? अच्छा, एक बात दूसरी सोचो, मेल और फीमेल में कौन ज़्यादा संप्रभु होता है? मेल और फीमेल में सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, मेल ज़्यादा संप्रभु होता है। फीमेल, फीमेल बेचारी कहाँ से, फीमेल मतलब लड़कियों की बात कर रहा हूँ, कहाँ बहुत ज़्यादा संप्रभु होते हैं? जब तक पापा के यहाँ है, पापा पे निर्भर है। पापा बोले कि बीटेक कर लो, बीटेक कर लिए। पापा ने कहा आर्ट कर लो बेटी, पापा ने कहा आर्ट कर लो तो आर्ट कर लिए। पापा ने कहा कि स्कूटी सीख लो तो स्कूटी सीख लिया। पापा ने कहा स्कूटी तुम्हारे लिए नहीं है, साइकिल सीखो, तो साइकिल सीख लिया। जबकि स्कूटी नाम से ही देखो उसमें फीमेल लगा हुआ है, लड़कियों के लिए ही होता है स्कूटी, लेकिन देखो लड़के लेकर दिन भर घूमते रहते हैं, लेकिन पापा ने नहीं कहा ना। तो ये बात है कि लड़कियां पापा पे निर्भर हैं, शादी के बाद पति पे निर्भर हैं, ससुर पे निर्भर हैं, कभी भी उनके अंदर संप्रभुता नहीं है। तो क्या वो कभी अपना निर्णय ले पाती हैं?
भविष्य में जब कभी वो मम्मी पापा बनते हैं, मम्मी बनती हैं, तब पर भी पापा हावी रहते हैं। मतलब जिससे शादी कर लेंगी तो जो पति होगा वो पापा बनेगा और जो पत्नी होगी मम्मी बनेगी। लेकिन वहाँ भी निर्णय पापा का ही ज़्यादा चलता है। मतलब कि घर के गार्जियन के रूप में अगर देखा जाए मम्मी पापा को तो वहाँ पर पापा का निर्णय ज़्यादा हावी रहता है मम्मी की तुलना में। तो एक प्रकार देखा जाए फीमेल बहुत कम ही संप्रभु हो पाती है। संप्रभु का मतलब समझे ना, जो अपने निर्णय लेने में सक्षम हो, परिवार के लिए क्या निर्णय लेना, अपने लिए क्या लेना है, अपना खुद पहनने के लिए क्या लेना है, श्रृंगार करने के लिए क्या लेना है, बहुत सारी चीज़ें। लेकिन इसके लिए दूसरे पर निर्भर होना पड़ता है। तो ये आप अगर देखना चाहोगे ना तो मेल और फीमेल में फीमेल जो है थोड़ा सा कम या फिर कह सकते हो कि संप्रभुता इनके अंदर कम होती है मेल की तुलना में। लेकिन आदमी या फिर व्यक्ति के स्तर पर कभी पूछा ही नहीं जाता, ये पूछा जाता है देश के स्तर पर। तो आप बताओ क्या देश संप्रभु है, भारत संप्रभु है? सिंपल सी बात है, भारत संप्रभु है। क्या भारत को कोई मिसाइल दागना हो तो पाकिस्तान से पूछेगा कि चीन से पूछेगा कि इजराइल से पूछेगा, कोई अमेरिका किसी से नहीं पूछेगा। उसे कोई मिसाइल का परीक्षण करना है कर लेगा वो। तो जब कोई राष्ट्र किसी बिना मतलब किसी बिना देश के, किसी देश के ऊपर निर्भर ना होकर खुद अपने अपने देश के लिए निर्णय लेता है ना, तो वही संप्रभु राष्ट्र कहलाता है। मत क्लियर है? आज हम जो बताने चल रहे हैं वो संप्रभुता नहीं, संप्रभुता शब्द उसमें आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। संविधान का एक बड़ा खतरनाक अनुच्छेद है, अनुच्छेद बारह, इसी के बारे में बात करेंगे। अनुच्छेद बारह में क्या है, चलिए शुरू करते हैं। अगर बात करें अनुच्छेद बारह की ना, तो इसमें राज्य शब्द की परिभाषा दी गई है। अब राज्य शब्द की परिभाषा के अंदर क्या क्या होता है, ध्यान से समझिएगा, बहुत बड़ा टॉपिक है ये, लेकिन छोटा सा मैं आपको समझा रहा हूँ, समझ पाओगे आप। राज्य शब्द की परिभाषा के अंतर्गत क्या आता है, कौन से लोग राज्य हैं, क्या आप राज्य हो? आप अगर फ्रांस की क्रांति पढ़ोगे ना, आपका अगर सामान्य ज्ञान हो, लूसेंट हो, तो आप लूसेंट में देखोगे फ्रांस की क्रांति खोलिएगा, ऊपर से पाँचवीं छठवीं लाइन पर होगा, वहाँ पर लुई चौदहवां बोलता है। लुई चौदह, फ्रांस के जो राजा होते थे उन्हें लुई बोलते थे। लुई चौदहवां बोलता है मैं ही राज्य हूँ। अब कोई व्यक्ति कैसे राज्य हो सकता है? तो आप अभी इसका जब परिभाषा देखोगे तो हो सकता है लुई चौदहवां राज्य हो। आप इसका परिभाषा समझिए, राज्य, राज्य होने की क्या परिभाषा है। सबसे पहले तो एक शब्द समझिए, राज्य, और एक शब्द होता है राष्ट्र। एक शब्द होता है राज्य और एक शब्द होता है राष्ट्र। अंतर क्या है दोनों में? भारत राज्य है, भारत राष्ट्र है? कुछ याद है? देखो, भारत राष्ट्र भी है और भारत राज्य भी है, लेकिन एक बात समझिएगा, राज्य शब्द की परिभाषा होती है, राष्ट्र शब्द की कोई परिभाषा नहीं होती है। राष्ट्र एक भावना है, ठीक है। तो भारत राष्ट्र है, हमारा राष्ट्र, तो राष्ट्र एक भावना है, अंदर से फीलिंग्स है, हम अपने देश के लिए कुछ करेंगे, अपने राष्ट्र के लिए कुछ करेंगे, लेकिन परिभाषा इसकी नहीं है, परिभाषा राज्य की होती है, ठीक है। अब आगे बढ़े, अब आपको बताते हैं कि राज्य शब्द की परिभाषा क्या होती है। राज्य शब्द के लिए चार चीज़ें जरूरी है। कोई भी देश, कोई भी चीज़ राज्य तभी होगी, कोई भी संस्था राज्य तभी होगी जब उसमें चार कंडीशन हो। पहला, एक निश्चित भूभाग हो। क्या हो? भूभाग, उसका एक निश्चित भूभाग हो। एक मिनट, चलिए सुनिए, क्या हो पहला, एक निश्चित, मतलब कि अगर कोई भी व्यक्ति, कोई संस्था, कुछ भी अगर राज्य होने की कंडीशन में आता है तो उसके लिए ज़रूरी ये है कि उसके पास एक निश्चित भूभाग हो। दूसरा कंडीशन ये है कि उसके पास एक निश्चित जनसंख्या हो, मतलब कि एक निश्चित भूभाग हो कि मतलब एक निश्चित क्षेत्र में वो रहता हो और उसके पास एक निश्चित जनसंख्या भी हो। तीसरा कंडीशन ये है कि उस जनसंख्या का एक निश्चित नेता हो, नेता समझते हो ना, जो उस जनसंख्या का नेतृत्व करे। और चौथा, वह संप्रभ हो, अब मतलब वह नेता अपने निर्णय लेने में सक्षम हो। जैसे अब आपसे क्वेश्चन पूछिए, भारत राज्य है कि नहीं? भारत राज्य है कि नहीं? तो भारत की निश्चित भूभाग है, भारत की तो निश्चित आकृति है ना, भूभाग है, भारत की एक निश्चित जनसंख्या, दूसरा कंडीशन पूरा। उसके बाद तीसरा कंडीशन, भारत का एक निश्चित नेता भी है, राष्ट्रपति साहब ना, प्रधानमंत्री साहब, तो एक निश्चित नेता भी है। और चौथा कंडीशन, ये लोग अपने निर्णय लेने में, देश के लिए जो निर्णय लेना होता है, अब संप्रभ है ना कि किसी दूसरे देश से पूछेंगे कि भारत के लिए ये काम किया जाए कि नहीं, नहीं ना, तो भारत अपने निर्णय लेने में सक्षम है ना, तो चारों कंडीशन मिल रही है कि नहीं, तो भारत क्या होगा, राज्य होगा। ठीक है, अब बताओ उत्तर प्रदेश राज्य है कि नहीं? तब बचपन से पढ़े उत्तर प्रदेश राज्य है, लेकिन है कि नहीं कंडीशन देखते हैं। उत्तर प्रदेश की निश्चित जनसंख्या है, सॉरी निश्चित भूभाग है। आप उत्तर प्रदेश मैप देखेंगे तो ऐसे बना ही होगा। देखिए उत्तर प्रदेश का निश्चित भूभाग है, निश्चित जनसंख्या लगभग बीस करोड़ जनसंख्या थी दो हज़ार ग्यारह ग्यारह जनगणना के अनुसार, और इसका एक निश्चित नेता है हमारे योगी आदित्यनाथ, और ये अपने उत्तर प्रदेश के लिए निर्णय लेने के लिए सक्षम है ना कि मध्य प्रदेश वाले से पूछेंगे, नहीं ना। ठीक है, अब बताओ आपके ग्राम पंचायत है, तो ग्राम पंचायत राज्य है कि नहीं? तो सिंपल से सोचो, आपका जो पंचायत है एक निश्चित क्षेत्र में आपका गांव होगा, और गांव का एक निश्चित भूभाग होगा, हो गया, गांव में एक निश्चित जनसंख्या रहती होगी, हो गया, और गांव के एक निश्चित नेता आपके प्रधान जी होंगे, ठीक है, और गांव के लिए एक निर्णय लेने में कहाँ नाली बनाना है, कहाँ कुआं बनाना है, कहाँ कॉलोनी देना है, ये ये निर्णय प्रधान जी लेंगे, तो निर्णय लेने में सक्षम है, चारों कंडीशन पूरा हो रहा है, तो क्या होगा, राज्य। अब सोचो यूनिवर्सिटी, विश्वविद्यालय राज्य है कि नहीं? विश्वविद्यालय, तो विश्वविद्यालय एक निश्चित क्षेत्र में फैला होगा, वहाँ एक निश्चित क्षेत्र में संख्या में लोग पढ़ते होंगे, पढ़ाते होंगे, मतलब टीचर होंगे, स्टूडेंट होंगे, दोनों कंडीशन पूरा हो रहा है। तीसरा कि उसका एक निश्चित नेता होगा, मतलब वहाँ यूनिवर्सिटी का कुलपति होगा जिसे आचार्य बोलते हैं, ठीक है। चौथा, वह यूनिवर्सिटी के लिए जो निर्णय लेने के लिए सक्षम होगा तो कुलपति लेगा, तो चारों कंडीशन पूरा हो रहा है, तो ये क्या होगा, राज्य होगा। तो ये राज्य शब्द की परिभाषा थी, आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहें।